राजस्तान में सांसत किरोडी लाल मीडा के दावे के बाद राजधानी जैपुर में आईकर विभाग की टीम ने गणपती प्लाजा के लोकर्स को खुला लोकर्स खुलने के बाद आईकर टीम हैरान रह गई लोकर्स में करोडो रुपए कैश और सोना निकला आईटी टीम ने कैश की गिंती के लिए मशीने लगवाई लोकर्स से इतना धन निकलने के बाद भारती जंता पार्टी के सांसत किरोडी लाल मीडा ने कहा कि मैंने जो कहा था आखिरकार वही हुआ आपको बता दे कि पिछले दिनों सांसत किरोडी लाल मेडा ने गनपती प्लाजा के लॉकर्स में करोडो रुपए का काला धन होने का दावा किया था और इसी दावा के साथ सांसत धरने परवैड गये थे उनका कहना था कि गनपती प्लाजा के 100 लॉकर्स में 50 किलो सोना और करीबन 500 करोड रुपए का काला धन है ये धन कई घोटालों से जुड़ा हुआ है गनपती प्लाजा में कई लॉकर्स ऐसे हैं जिनके मालिक अस्तित्तों में ही नहीं है जिस नाम से लॉकर्स को खोला जा रहा है उस नाम का कोई व्यक्ती है ही नहीं जो पता लिखा है वो भी मैच नहीं हो पा रहा है इसलिए आयकर विभाग के अधिकारियों को इन लॉकर्स की जाच में समय लग रहा है इस मामले को लेकर सांसत किरोडी लाल मीडा ने कहा कि गणपती प्लाजा लोकर्स के पास पहुचा था, वहाँ पर 1100 लोकर्स थे जो अवैद तरीके से रखे गए थे, मुझे सूशना मिली थी कि इन लोकर्स में करोडो रुपए का धन अवैद रूप से रखा गया है, मैं सर गोटाले का खुलासा हो सकेगा, भारती जंत पार्टी के सांसत किरोडी लाल मीडा ने कहा कि मैंने दावा किया था कि गणपती प्लाजा के लोकर्स में करोडो का काला धन और सोना है, आज ये बात साबित हो गई है, लोकर्स एक करोडो का कैश और सोना निकल रहा है, की गोटाले के सरग्णा, सीपी सिंग के लोकरों में भारी सोना और भारी रकम की सूचना मेरे को मिली थी, अब आज वहां के लोकर धेर सारे करोडो का सोना उगल रहें और करोडो की नकदी उगल रहे हैं, सीपी सिंग के जो तीन लोकर थे, वो खाली मिले, मेरे को विश्वश्वस्त सूतर ने बताया है, कि जब मैंने डिव आई टी के घृटालों को उजागर किया था, जिसमें सीपी सिंग का जिकर किया था उस दिन के बाद ही सीपी सिंग ने इसी गणपति प्लाजा लोकर्स में बे नामी नामों से लोकर तीन लोकर लेकर अपना सारा धन सारा नगदी और जेवर उहीं रख दिये मैं सरकार से मांग करना चाता हूँ कि उन बे नामी लोकर्स का पता करें इसकी जाच गहराई से कराई जाए और जो डियो आईटी में पांच अजार करोड का घोटा ला हुआ है जिसकी आज बड़े बिरोकरेट्स और बड़े नेताओं तो जानी है उसका जाच कराया जाच कराय जाना नेतान तावश्चक है यह और भी बड़ा गंभीर अपराद है कि पत्रकार वारता के बाद सीपी सिंग जो जन्रल मेनेजर है डियो आईटी में वो अपने धन को बेनामी लोकर्स में वहीं डब लगा दे इसलिए मैं इडी से भी मांग करता हूँ और राज़ी सरकार से मांग करता हूँ कि इस पूरे प्रक्रक्रकी सीबियाई से कराई जाए जिससे डियो आईटी के पाच से चार करोर के घोटाले में लिप्त लोगों का खुलासा हो सके